मसलों की कमी नहीं है और अगर मैं ये कहूँ कि ये मसले पिछले दस साल की पैदावार है तो गलत होगा कहना ये मसले दस साल की पैदावार नहीं है ये मसले जमू कश्मीर का यूटी में तबदील होना उसकी पैदावार नहीं है बेशक उस वज़े से शायद हमारे कुछ मसले बड़े होंगे लेकिन शुरुवात वहां से नहीं हुई मैं इससे पहले जमू कश्मीर का मुख्मंतरी रहा छे साल उस वक्त कौनसे मसलों की कमी थी मैं ये तो नहीं कह सकता हूँ कि उस वक्त मैं आप लोगों से मिलता था तो कोई मसले थे नहीं आपके वो छोड़िये मैं जब वाजपाई साहब की हकूमत में इंडस्ट्री और कॉमर्स का मिनिस्टर और स्टेट था उस वक्त भी आपके चेंबर के साथ लवातार मेरी मुलाकात होती रहती थी उस दोरान भी मसले थे कुछ मसले हमारी जोग्राफिया के नितीजे हैं हम इस मुल्क एक कोने पर बसे हुए हैं हमारा अपना मार्केट बहुत छोटा है हमारी रोड़ मेटिरियल बेस बहुत कम है हम उमीद करते हैं कि यहाँ इंडस्ट्री लगेगी लेकिन जिस इंडस्ट्री के लिए रोव मेटिरियल बाहर से लाना होगा और फिनिश प्रोड़क्ट यहाँ से बाहर ले जाना होगा वो इंडस्ट्री बिना हकूमत की मदद के वायबल हो ही नहीं सकती तो मैं एक तरफ से तो अजीब सा लगता है कि हमें इंडस्ट्री को जिन्दा रखने के लिए बार-बार इंसेंटिव्स की बात करनी होती है लेकिन कुछ इलाकों में बिना इंसेंटिव्स के इंडस्ट्री को चलाना बहुत मुश्किल है अब इंडस्ट्री पर जब हम आते हैं तो सही का जमीन भी हमारी इंसेंटिव्स भी हमारा बिजली भी हमारी इस्तिमाल होगी आग और हवाद खराब होगा तो हमारा होगा लेकिन हमारी अंसिलरी इंडस्ट्री नहीं लगेगी हमारी लगी हुई इंडस्ट्री से जो है किसी तरह का प्रड़क्ट सोर्स नहीं होगा हमारे लोकल लोग लगेंगे नहीं हमारा ट्रांसपॉर्ट इस्तिमाल नहीं होगा तो मुझे बताईए ना उस इंडस्ट्री का हमें क्या फाइदा इसने मनें बार-बार ये कहा था उस वक्द हमारे पैकेज बन रहे थे कि वो पैकेज जिसमें लोकल एंप्लॉइमंट का एक पक्का हिस्सा ना हो जिसमें लोकल इंडस्ट्री को एंसिलरी के तौर पे बढ़ावा देने का एक हिस्सा ना हो जिसमें लोकल ट्रांसपोर्टर्स के लिए कुछ ना हो उस इंडस्ट्रियल पैकेज का हमें फाइदा नहीं है क्योंकि हमारा ये जो मैं बात कहने जा रहा हूं वो हम सब जानते हैं जो इंडस्ट्री पैकेज के लिए आती है वो सेरिफ और सिवरिफ पैकेज के लिए वहां पे रहती है और पैकेज के बाद जो है वो अपना बोरी बिस्तरा बंद करके चले जाते हैं रहता कौन है आप रुख क्योंकि आप इस जमीन के साथ जुले हुए हो ये आपकी जमीन है मर मिटना हमने इसी जमीन पर है इसका दुख दर्द हमें है ने तो कौन सी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल यूनिट है हमने नहीं देखी जब जमू कश्मीर का अपना खसूसी दर्जा था और यहां मनोपली और रिस्टिक्टिव ट्रेट प्रैक्टिसिज एक्ट अप्लाई नहीं करता था तब हिंडस्तान लीवर्ज ने इतना बड़ा फैक्ट्री यहां बड़ी ब्रह्मना ने लगाया था शायद मुल्क का सबसे बड़ा फैक्ट्री उनका वहां पे था जिस दिन कानून में तबदीली आई और वो एक्ट जम्मू कश्वीर पे लागू हुआ हिंदुस्तान लीवर्ज को दो दिन नहीं लगे यहां से भागने में फैक्ट्री मशीन सारा कुछ छोड़के यहां से चले गए इसी तरह कई और ऐसे मिसाल मैं आपके सामने कंपणी के नाम लेके पेश कर सकता हूं, जो पैकेज के लिए आए और पैकेज के बाद चले गए है इसलिए हमारी कोशिश होनी चाहिए कि पैकेज जो हमें मिलें इंसेंटिव जो हमें मिलें हम उन इंडस्ट्री का हाथ बटाएं जिनूने मुश्किल दोर में यहां पे सर्वाइव करने की कोशिश की जिनूने मुश्किल हालात का जो है सामना किया और जो अब थोड़ी सी मदद के साथ यहां और ज्यादा फलें पूल सकते हैं ग्रो कर सकते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ आने वाले दिनों में गवर्मन्ट विंडिया के साथ प्री बजिट जो मीटिंग्स होंगी इस गवर्मन्ट विंडिया के साथ इन पैकेजेज के मुतलेक हमें टेक अप करनी होंगी महरबानी करें को मुझे दे दीजेगा क्योंकि बीस इकीस को जैसर मेर में मीटिंग है एक तो प्री बजिट डिसकॉर्शन की और उसके बाद जी एस टी कांसल की तो इन दोनों इस इसको लेके जो भी मुद्धे आप चाहते हैं कि वहां फाइनांस मिनस्टर साहिवा के सामने हम उठाएं महरबानी करके एक नोट मुझे और वैजया साथ को आप दे दीजे ताके उन एक-एक इसू को हम वहां गवर्मन्ट विंडिया के साथ बेकाप करें और उनसे हम आपया साथ जाएंस अएएंस झाएंस झाँप़ करें जन सामने हैं कि वहां प्रागल मुझे अएवार्मन्ट भ्राएंस यार्मन्ट वां यहां झाएंस प्राद साहिएंस